हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob और टारगेट यूपीटेट सीटेट ऐप में। तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे DELED 4th Semester का सामाजिक अध्ययन विषय और ये है आपका राजन सीरीज। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए 116 तक हम लोग अति लघु उत्तरीय प्रश्न पढ़ चुके हैं और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 117, दादा भाई नौरोजी कौन थे? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए दादा भाई नौरोजी कौन थे, तो उत्तर इसमें दिया उग्रवादी दल के नेता थे, ये बिल्कुल गलत है। दादा भाई नौरोजी उदारवादी दल के नेता थे, यानी कि नरमपंथी थे दादा भाई नौरोजी, और ये पहले एशियाई व्यक्ति थे जो ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स में सांसद चुने गए थे। और दोस्तों इनको grand old man of India भी कहा जाता है और इनकी बुक है poverty and un British rule in India. तो ये सारी जानकारी आपको दादा भाई नौरोजी के विषय में होनी चाहिए, जिससे कि आप कहीं भी अगर इनकी बुक के बारे में पूछा जाए या फिर इनके बारे में पूछा जाए तो आप आसानी से लिख ले जाएं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपाल कृष्ण गोखले का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले का जन्म 9 मई अठारह ईस्वी को महाराष्ट्र के एक निर्धन परिवार में हुआ था। 1905 में उन्होंने भारत सेवक समाज नामक संस्था की स्थापना की और 1915 ईस्वी में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो यह है गोपाल कृष्ण गोखले के विषय में। आगे चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 119, गांधी इरविन पैक्ट कब हुआ था? दोस्तों 4 मार्च 1931 को गांधी इरविन पैक्ट हुआ था और इसके बाद गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थापित कर दिया और गांधी इरविन समझौता को दिल्ली समझौते के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 120। यहाँ पे द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931 को द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था। गांधी जी ने इस सम्मेलन में भाग लिया था। क्लियर। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 121, द्वि राष्ट्र के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? जिन्ना ने गांधी जी पर हिंदू राज्य स्थापित करने का आरोप लगाकर सांप्रदायिकता को भड़काते हुए द्वि राष्ट्र सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सांप्रदायिकता जब हम लोग पढ़ रहे थे तो वहाँ पे हमने बताया था कि जो अलग-अलग धर्मों को लेकर के लोग एक संप्रदाय का निर्माण कर लेते हैं तो वो क्या होती है, वो सम-, वो उसे हम संप्रदाय कहते हैं और इन्हीं संप्रदायों को, संप्रदाय को एक अलग धर्म के रूप में या, या धर्म के पक्षधर के रूप में मान्यता देना ही सांप्रदायिकता कहलाती है। दोस्तों जिन्ना ने गांधी जी पर हिंदू राज्य स्थापित करने का आरोप लगाया था और सांप्रदायिकता को बढ़ाने, भड़काने और सांप्रदायिकता को भड़काते हुए द्विराष्ट्र सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। किसने किया था? जिन्ना ने। चलिए आगे देखते हैं यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 122 है, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता क्यों कहते हैं? तो भारत के वर्तमान स्वरूप की परिकल्पना, उसकी आधारभूत वैचारिक संरचना, निर्माण पद्धति, दिशा निर्धारण सभी कुछ महात्मा गांधी के कारण ही संभव हुआ है। भय, संदेह एवं कमजोरियों से देश को मुक्त करके अभूतपूर्व शक्ति का संचार करके गांधी जी ने नए भारत का निर्माण किया था, इसलिए उन्हें राष्ट्रपिता कहा जाता है। सर्वप्रथम इन्हें राष्ट्रपिता कहकर सुभाष चंद्र बोस ने संबोधित किया था। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको इतनी सारी जानकारी राष्ट्रपिता के विषय में यानी कि महात्मा गांधी जी के विषय में पता होनी चाहिए। इसके अलावा भी आप लिख सकते हैं राष्ट्र राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के विषय में, लेकिन यहाँ पे ये लाइन सबसे महत्वपूर्ण हो जाती है कि सबसे पहले गांधी जी को राष्ट्रपिता कह के सुभाष चंद्र बोस ने संबोधित किया था। क्लियर? यहाँ पे देखिए सुभाष चंद्र बोस का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो सुभाष चंद्र बोस का जन्म 23 जनवरी अठारह ईस्वी को कटक उड़ीसा में हुआ था। तो दोस्तों आज के लिए देखिए यहाँ पे आपका अति लघुत्तरीय क्वेश्चन समाप्त हो गए हैं और लघुत्तरीय क्वेश्चन में चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। अभी इस इस वीडियो में हम केवल दो क्वेश्चन देखेंगे लघुत्तरीय, और आप कमेंट करके बताइएगा कि लघुत्तरीय क्वेश्चन आपको पूरे पढ़ने हैं कि नहीं पढ़ने हैं, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन हम लोग डिटेल स्टडी में पढ़ चुके हैं। जैसा कि हम लोग जो नोट्स बनाए थे उसमें लघु उसमें अति लघुत्तरीय और बहुविकल्पीय क्वेश्चन नहीं पढ़े थे, तो इसलिए यहाँ पर अति लघुत्तरीय बहुविकल्पीय क्वेश्चन हम लोग पढ़ चुके हैं। अगर आप कहेंगे इसमें लघुत्तरीय क्वेश्चन पढ़ाने के लिए तो मैं ज़रूर आगे वीडियो लेके आऊँगी, लेकिन दोस्तों ज़्यादातर क्वेश्चन वही हैं जो हम लोग डिटेल में पढ़ चुके हैं। लेकिन अगर आपको रिवीजन करना है मेरे साथ तो आप बताइएगा कमेंट करके, तो मैं आगे की वीडियो जो और बनाऊंगी। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, 19वीं शताब्दी के भारतीय समाज में कौन कौन सी कुप्रथाएं प्रचलित थी? 19वीं शताब्दी के भारतीय समाज में अनेक कुप्रथाएं प्रचलित थी। 19वीं शताब्दी में अनेक सामाजिक कुरीतियां जैसे बाल विवाह, पर्दा प्रथा, सती प्रथा, नर बलि जैसी कुरीतियां प्रचलित थी। साथ ही समाज में हिंदू धर्म के दोष यथा दोष तथा जाति प्रथा, छुआछूत, अंधविश्वास, मूर्ति पूजा, रूढ़िवादिता, असमानता और अनेक बुराइयां भी व्याप्त थीं। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे question number two. Question number two है यहाँ पे देखिए, ज्योतिबा फूले कौन थे? समाज सुधार हेतु तो उनके द्वारा किए गए कार्यों का उल्लेख कीजिए। तो दोस्तों ज्योतिबा फूले के विषय में जानते हैं। ज्योतिराव गोविंद राव फूले एक भारतीय समाज सुधारक, विचारक, समाजसेवी, लेखक एवं क्रांतिकारी थे। इन्हें महात्मा फूले एवं ज्योतिबा फूले के नाम से भी जाना जाता है।
यहाँ पे देखिए वर्ष 1873 में इन्होंने महाराष्ट्र में सत्य शोधक समाज नामक संस्था की स्थापना यानी कि संस्था का गठन किया था। ये भारतीय समाज में प्रचलित जाति आधारित विभाजन और भेदभाव के विरुद्ध थे। तो ये सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है इनके लिए। और यहाँ पे देखेंगे इनके कार्य क्या थे। ज्योतिबा फूले ने महिलाओं और दलितों के उत्थान के लिए अनेक कार्य किए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि ज्योतिबा फूले दलितों और महिलाओं के उत्थान के लिए महत्वपूर्ण कार्य कर रहे थे। इन्होंने महिलाओं विशेषकर विधवाओं के कल्याण के लिए कार्य किए, साथ ही किसानों की हालत सुधारने और उनके उत्थान हेतु काफ़ी प्रयत्न किए। स्त्रियों की स्थिति में उत्थान हेतु एवं शिक्षा हेतु वर्ष अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में विद्यालय भी खोला गया और स्त्रियों को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करने के लिए इनका जीवन समर्पित कर दिया था इन्होंने। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर इन्होंने सामाजिक कार्य भी किए, साथ ही साथ विधवा महिलाओं के उत्थान के लिए और साथ ही स्त्रियों के जीवन के उत्थान के लिए उन्होंने बहुत सारे कार्य किए और साथ ही साथ किसानों की हालत को सुधारने के लिए भी इन्होंने कार्य किए। तो ये इनके महत्वपूर्ण कार्य हैं जो महिलाओं और दलितों से भी संबंधित थे। तो दोस्तों आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और दोस्तों कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आगे की क्लास कंटिन्यू करनी है कि नहीं करनी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye, love you all, जय हिंद।